जिन बच्चों ने CBSE वेरिफिकेशन और मार्क्स के लिए अप्लाई करा है, यानी कि रीचेकिंग के लिए अप्लाई करा है, रीचेकिंग का जो आपका पहला स्टेप है उसके लिए अप्लाई करा है, उन सभी को वेट है कि हमारा रिजल्ट कब तक आएगा। तो देखिए, रिजल्ट आने के लिए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको लगभग एक हफ्ता लग सकता है। अब आप सभी जानते हैं कि तीन स्टेप होते हैं और अगले स्टेप से पहले आपका पिछले स्टेप का जो रिजल्ट है वो अनाउंस हो जाता है। तो एक अगस्त को आपका सेकंड स्टेप शुरू होने वाला है, यानी कि एक अगस्त से पहले आपका रिजल्ट सभी बच्चों का अनाउंस हो जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बताना चाहता हूँ, अगर आप JEE मेंस, NEET या JEE एडवांस की तैयारी कर रहे हैं तो आप से फॉलो कर सकते हैं AR Squad Channel को, जो कि यूट्यूब पे आपको फ्री लेक्चर्स भी अवेलेबल कराते हैं, साथ ही साथ अनअकैडमी प्लस पे एक एजुकेटर भी हैं। यहाँ पे आपको मिलेंगे JEE मेंस, बिटसेट और NEET से रिलेटेड सारे लेक्चर्स और साथ ही साथ Cheat Codes और कुछ ट्रिक्स जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल हो सकती हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए और चेकआउट करिए। अब यहाँ पे काफ़ी बच्चे ऐसे जिनका रिजल्ट अनाउंस हो चुका है, यानी कि सबका एक साथ नहीं आता, धीरे धीरे आप सभी का अपलोड होता रहेगा, जैसे जैसे आपकी जो वेरिफिकेशन है वो हो जाएगी। तो आपके रिजल्ट के अंदर लिखा आएगा मिस्टेक not found. काफ़ी बच्चों के अंदर लिखा आ रहा है मिस्टेक not found, वो समझ नहीं पा रहे इसका क्या मतलब है। मिस्टेक not found का मतलब है कि आपके जो वेरिफिकेशन हुआ है उसके अंदर मार्क्स के अंदर कोई मिस्टेक नहीं है, यानी कि आपके जो मार्क्स दिए गए हैं वो बिल्कुल सही दिए गए हैं। आपके फर्स्ट स्टेप के अंदर कोई मार्क्स का ना इंक्रीज़ हुआ है ना ही डिक्रीज़ हुआ है, ठीक है। अब बात आती है कि आप आगे क्या करेंगे। तो आगे आप अगले स्टेप के लिए जा सकते हैं, सेकंड स्टेप के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड स्टेप के बारे में ऑलरेडी मैं आप सभी को बता चुका हूँ, जिसका नाम है फोटोकॉपी। आपको फोटोकॉपी मिलने वाली है अपने आंसर शीट की, और उसमें आपकी जो फीस है वो है सेवन हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट। एक सब्जेक्ट की एक कॉपी की सेवन हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे, जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है आप सभी को। अब काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे जिनको लगेगा कि हम अब सेकंड स्टेप के लिए अप्लाई कर दें, अगर उन्होंने फर्स्ट स्टेप के लिए अप्लाई नहीं करा है वो बच्चे सेकंड स्टेप के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। सिर्फ वही बच्चे सेकंड स्टेप पर जा सकते हैं जिन्होंने फर्स्ट स्टेप के लिए अप्लाई किया था, वेरिफिकेशन और मार्क्स के लिए अप्लाई करा था। अगर आपको लगता है कि मार्क्स तो बढ़ सकते हैं तो आप सेकंड स्टेप पर जा सकते हैं और सेवन हंड्रेड रुपीज़ में आपको पर कॉपी आपकी जो आंसर शीट है उसकी फोटो कॉपी मिलेगी ऑनलाइन, आप उसे चेक कर सकते हैं। तो यही कुछ चीज़ें आई होप समझ आया। कोई भी आपको डाउट हो कमेंट कर सकते हैं, कोई आपको नया नोटिस होता है नेक्स्ट बात करेंगे। Thank you.